दोस्तों, ये जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, इससे आज हम एक इंसेक्टिसाइड और फंगिसाइड बनाऊँगी। दोस्तों, ये जो आप व्हाइट कलर का देख रहे हैं, ये है बेकिंग सोडा। तो दोस्तों, इसे हम, क्योंकि दोस्तों अभी बरसात हो रही है और बरसात में हमारे सभी पौधों में बहुत ज़्यादा कीड़े लग जाते हैं। काले काले जो कीड़े होते हैं वो सब भी हमारे पौधे की पत्तियों में चिपकी हुई रहती है। और दोस्तों जो व्हाइट कीड़े होते हैं जिसे हम लोग मिलीबग कहते हैं, वो भी हमारे गुड़हल के पौधे में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में देखने को मिलता है। तो अगर हमारे पौधे में इस तरह से कीड़े चिपके रहते हैं दोस्तों, तो हमारे पौधे की ग्रोथ नहीं होती है और उसमें फूल और कलियाँ बनने का भी क्षमता कम हो जाती है। तो दोस्तों आज हम जिस फंगिसाइड और इंसेक्टिसाइड को बनाने वाले हैं उसका इस्तेमाल करके आप अपने पौधे को कीड़े मुक्त रख सकते हैं। क्योंकि दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो मेरा पौधा है गुड़हल का, इसमें किसी तरह का आपको किसी तरह का इंसेक्ट नज़र नहीं आएगी। क्योंकि दोस्तों ये बरसात में बहुत ज़्यादा हमारे पौधे में इंसेक्ट देखने को मिलता है और हमारे सभी पौधों में ही मिलता है। खास करके आपका जो गुड़हल है, गुलाब है, मोगरा है, इन सभी पौधों में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में कीड़े लग जाते हैं। और बरसात में तो ज़्यादातर आप देख, देखिएगा दोस्तों कि उसमें जो है जो कीड़े लगते हैं, रेंगता हुआ जो कीड़ा रेंगता है वही कीड़े लग जाते हैं। तो रेंगने वाला कीड़ा सब क्या होता है दोस्तों, हमारे सभी पत्तियों को खाना स्टार्ट कर देता है। तो अगर इसका इस्तेमाल हम करते हैं दोस्तों अभी बरसात में, तो हमारे सभी पौधे स्वस्थ रहते हैं और पौधे में फूल और कलियां आने की क्षमता ज़्यादा हो जाती है। आपका गुड़हल के पौधे में भी दोस्तों लग जाते हैं और ये जो गुलाब का पौधा होता है उसमें भी ज़्यादा देखने को मिलता है। क्योंकि गुलाब के पौधे में जो होता है दोस्तों, काले काले कीड़े सब चिपक जाते हैं उसकी पत्तियों में और हमारे पौधे की जो पत्ती है खाने लगती है और उसकी ग्रोथ नहीं हो पाती है। तो दोस्तों चलिए किस तरह से ये जो इंसेक्टिसाइड और फंगिसाइड बनाना है मैं आपको दिखाती हूँ। तो नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ कविता, Kavita Ki Bagiya यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और दोस्तों ये जो इंसेक्टिसाइड और फंगिसाइड हम घर में रेडी करने वाले हैं, ये आप सभी पौधों में दे सकते हैं दोस्तों। आपका चाहे फूलों वाला हो, फलों वाला हो या तो फिर आपका सब्जियों वाला है, आप सभी पौधों में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों आज हम जो होममेड इंसेक्टिसाइड और फंगिसाइड बना रहे हैं दोस्तों, इसमें आपको तीन चीज़ लगेगा। इन तीनों चीज़ों का इस्तेमाल करके अगर आप अपने पौधे में स्प्रे करते हैं तो आपका पौधा एकदम सभी तरह के कीड़ों से मुक्त रहता है। तो दोस्तों चलिए मैं दिखाती हूँ। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं, आपको लेना है बेकिंग सोडा। दोस्तों यहाँ मैं बेकिंग सोडा का इस्तेमाल कर रही हूँ, आपको बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल नहीं करना है। बेकिंग सोडा वो होता है दोस्तों, जब हम लोग चने वगैरह बनाते हैं तो चने को बॉईल होने देते हैं तब इस बेकिंग सोडा का इस्तेमाल करते हैं। और जो बेकिंग पाउडर होता है दोस्तों वो केक वगैरह बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो आपको कितना लेना है, तो दोस्तों एक लीटर पानी में आपको एक चौथाई चम्मच लेना है। आपको यहाँ ज़्यादा नहीं लेना, अगर ज़्यादा मात्रा में फिर आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपका पौधा जो हो सकता है वो जल भी सकता है, पौधे की पत्तियाँ। तो इसीलिए दोस्तों आपको मात्रा जान लेना है, ज़्यादा मात्रा में आपको इस्तेमाल नहीं करना है। तो ये देखिए मेरा एक लीटर पानी है दोस्तों, तो मैं एक चौथाई चम्मच इसमें डाल रही हूँ।
अब जो इसमें मैं दूसरा चीज़ मिलाने वाली हूँ दोस्तों, ये है शैम्पू। कोई भी चीज़ का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे आप लिक्विड डिश वॉश वाश का इस्तेमाल कीजिए या तो फिर आप, आपके पास अगर शैम्पू है तो शैम्पू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ कोई ज़रूरी नहीं है दोस्तों, आप किसी एक चीज़ का इस्तेमाल कीजिए, जो आपके पास लिक्विड फॉर्म में है उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये जो शैम्पू है दोस्तों, इसको आपको कितना लेना, ज़्यादा नहीं लेना दोस्तों, आपको एक से दो बूंद लेना है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ मैं एक बूंद ली हूँ, इससे ज़्यादा आपको नहीं लेना है। और आपको इस तरह से मिला लेना है। अब हम तीसरा चीज़ इसमें क्या मिलाने वाले हैं दोस्तों, जो इस स्प्रे के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, वो बहुत ज़रूरी है हमें इस होममेड इंसेक्टिसाइड और फंगिसाइड में मिलाना, तभी जाके हमारे पौधे में जो कीड़े मकोड़े लग रहे हैं वो बहुत ही जल्दी खत्म हो जाएँगे। तो दोस्तों चलिए मैं दिखाती हूँ क्या है। तो उसके लिए दोस्तों आपको लेना है नीम ऑयल। नीम ऑयल जो होता है दोस्तों, अगर इसका स्प्रे हम अपने पौधे में करते हैं हर एक पंद्रह से बीस दिन में एक बार, तो हमारे सभी पौधे में किसी तरह के कीड़े मकोड़े मिलीबग वगैरह नहीं लगता है, हमारा पौधा जो स्वस्थ रहता है। तो ये जो आप नीम तेल देख रहे हैं दोस्तों, ये नीम का ऑयल है और ये नीम ऑयल होममेड है दोस्तों, इसे मैं घर में ही तैयार की हुई हूँ। अगर आप देखना चाहते हैं इसका तो फुल वीडियो मेरे चैनल में दिया हुआ है, आप जाके विजिट कर सकते हैं। तो इसे हमें लेना है दोस्तों, तीन से चार बूंद, ज़्यादा नहीं लेना है। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ मैं चार बूंद ली हुई हूँ और ये जो चार बूंद ऑयल है इसे हमें इसमें मिला लेना है और हमें अच्छी तरह से मिला देना है दोस्तों। जैसे ऑयल जो है दोस्तों ऊपर की ओर उठ के ना रहे, ऊपर की ओर हमें दिखाई ना दे, इसलिए हमें इसे बहुत अच्छी तरह से मिला देना है। ये देखिए इस तरह से आपको मिला लेना है बहुत ही सुंदर से। अब हमें क्या करना है दोस्तों, इसका इस्तेमाल कैसे करना। अगर आपके पौधे के जड़ों में फंगस लगा हुआ है तो आप इसका इस्तेमाल मिट्टी में कर सकते हैं, या तो फिर दोस्तों अगर आपके पौधे में ज़्यादा मात्रा में कीड़े लगे हुए हैं, काले काले कीड़े जो होते हैं, सफ़ेद कीड़े होते हैं, उन सभी कीड़ों अगर लगे हुए हैं, जो कीड़ा अभी बरसात में ज़्यादा देखने को मिलता है दोस्तों, जो रेंगता हुआ कीड़ा है वो सब ज़्यादा देखने को मिलता है हमारे पेड़ पौधे में, तो हमें उस पौधे में जो अगर लगा हुआ है तो हमें स्प्रे करना है। तो दोस्तों स्प्रे कैसे करना है चलिए वो मैं दिखाती हूँ आपको। तो उसके लिए दोस्तों आपको लेना होगा एक स्प्रे बोतल। ये देखिए मैं यहाँ एक स्प्रे बोतल ले ली हूँ। अब ये स्प्रे बोतल में हम जो यहाँ होममेड स्प्रे बनाई हूँ दोस्तों, उसे हमें अब इसमें भर लेना है। तो दोस्तों ये देखिए मैं आधा लीटर इस स्प्रे बोतल में डाल ली हूँ। अब हमें स्प्रे करना है और ये जो आधा लीटर बच गया दोस्तों, ये आधा लीटर अब हमें अपने पौधे के मिट्टी में डालना है। तो सबसे पहले मैं स्प्रे कर लेती हूँ दोस्तों। इस तरह से दोस्तों आपको स्प्रे कर लेना, अपने सभी पौधे में आपको स्प्रे करना है दोस्तों। और ख़ास करके जो है दोस्तों स्प्रे आप कीजिएगा तो आपके जो पौधे की पत्तियां है उसको उलट पुलट के कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों ये नीचे इस तरह जो इसका उल्टा साइड होता है उस साइड में बहुत ज़्यादा कीड़े जो है चिपके हुए रहते हैं। तो उस तरह से भी हमको उलट पुलट के स्प्रे करना है अपने सभी पौधे में। इस तरह से आपको स्प्रे करना है। दोस्तों अगर आपके पौधे में बहुत ज़्यादा इंसेक्ट लगा हुआ है तो आप उस पौधे में पंद्रह दिन में एक बार कीजिएगा। और अगर दोस्तों जिस पौधे में आपका थोड़ा कम लगा हुआ है उसको आप महीने में एक बार कीजिएगा, फिर देखिएगा आपका पौधा में किसी तरह का कीड़े मकोड़े नहीं रहेंगे, सब दूर हो जाएँगे। और ये जो इंसेक्टिसाइड और फंगीसाइड है दोस्तों, ये बहुत अच्छा काम करता है और ये जो बेकिंग सोडा हम सभी के किचन में बड़ी आसानी से मिल जाता है, इसे हमें अलग से लेने के लिए मार्केट नहीं जाना पड़ता है दोस्तों। आप अपने सभी तरह के फूलों वाले, फलों वाले पौधों में स्प्रे कर सकते हैं। और जिसमें अगर आप देख रहे हैं पौधे की अच्छी से ग्रोथ नहीं हो रही है तो उस पौधे में आपको जड़ में जो है डालना होगा, मिट्टी में डालना होगा, तभी जाके उसके फंगस जो है दोस्तों बहुत ही जल्दी ख़त्म होने वाली है। और आपके जो गुलाब के पौधे में लगे हुए हैं दोस्तों, उसमें भी आपको स्प्रे करना है। और उसके बाद देखिएगा आपके गुलाब के पौधे के फूल का साइज़ कितनी अच्छी आएगी। आप देख सकते हैं मेरे गुलाब के पौधे में जो फूल आई हुई है उसकी साइज़ काफ़ी बढ़िया है। दोस्तों आप जो ये बच गया है इसे अब हम अपने पौधे की मिट्टी में डालेंगे, क्योंकि दोस्तों मिट्टी में भी फंगस लगी हुई होती है और अभी जो है दो तीन दिनों से बारिश नहीं हो रही हमारे इधर, तो हमारे मिट्टी जो है एकदम से सूखी हुई है। तो इस टाइम हमारे पौधे की जो है अच्छी, तो हम ये वाला जो फंगिसाइड अपने पौधे के मिट्टी में डालेंगे दोस्तों तो बहुत ही अच्छा काम करेगा। तो ये देखिए इस तरह से आपको मिट्टी में भी डाल देना है। इसे भी आपको पंद्रह दिन में एक बार करना है दोस्तों, और महीने में दो बार कीजिएगा तो आपके पौधे बहुत ही अच्छा स्वस्थ रहेंगे और उसमें किसी तरह के कीड़े मकोड़े का इंसेक्ट नहीं लगा रहेगा और आपके पौधे हरा भरा रहेंगे। तो दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल में नए आए हुए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं एक नए वीडियो में। नमस्कार।